आज की नहीं वीडियो के साथ एन फपी स्पेशल के साथ आपका प्यारा भाई एसन पार बढ़लास आपकी कितने में हाजर है उभीद करता है आप सब खेर कहरियत से होंगे जुम्मी का मुबारिक दिन है भाई को दौा में लाजमी आद रखिएगा आज मेरे पास काफी मेसे बाई का कुकिंग डे होता है तो इस वजह से जुम्मी की नमाज पढ़के बिर्यानी बना के मेरी रूटीन ने दम पे लगा के मैं वीडियो बनाता हूं और जब वीडियो बना रहा हूता हूं तो बहुत मज़ी की खुश्भू भी आ रही होती है तो इस वजह से जल्दी जल्दी वीडियो निफटाता हूं खेर जिस वजह से जुम्मे की वीडियो जो है वो हमेशा लेट होती है अगले जुम्मे को कोशिश करूँगा कि मैं थोड़ा सा जल्दी बना सकूं मगर अगर ना बना पहूं तो माज़रत देखें बिर्यानी जो है वो लब है उसके किन क्लिक करें ताके जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को फौरी तोर पे जो है वो नॉटिफिकेशन मिल सके कोई भी वीडियो ताके आप लोगों से मिस ना हो कल की प्रिडिक्शन माशाला बहुत जबरदस रही हमने आ रही मैंने खुद भी ट्रेडिंग की और आप लोगों को दिखाया भी था कल आपको मैंने बताया था कि अगर M15 मार्केट उस वक्त कहा पे ती यह तो मुझे मालूम नहीं मगर मैंने आपको बताया था कि M15 अगर इस ट्रेंड लाइन से उपर बंद हो तो आप बाय कर सकते हैं और ट्रेंड लाइन आप देख सकते हैं यहाँ पर 1819 पर M15 अपर बंद हुआ और मैंने खुद भी बाय की कॉपी ट्रेडिंग में भी भाई की हर जगा भाई की और तकरीबन 100 पिप्स की जो है ये मूप देखे गया उसके बाद ये एरिया जो है यहाँ पर हमने सेलिंग देखनी थी मगर आप देख सकते हैं कि अगर मैं बहुत जल्दी उससे बेल आउट हो गया तो यह हमारी कल की प्रेडिक्शन थी आज की हमारी एन फपी की वीडियो है स्पेशल अगर आप चाहते हैं कि आपका नुकसान ना हो तो वीडियो को स्किप नहीं करने हैं पूरा देखने हैं आपने क्योंकि मैं बहुत डिटेल में समझाओंगा कि किस तरीके से आज आपने ट्रेडिंग करनी है यहां पर जो लोग अभी तक स्टॉप लोस हंटिंग सॉफ्वियर नहीं ले सके हैं मैसेज करते हैं मुझे काइडली नीचे मैंने वाट्षप का लिंक दिया हुए ग्रूप का वो भी आप जोइन करें और स्टॉप लोस हंटिंग सॉफ्वियर फ्री डाउन नोट नीचे पढ़ा होई आप वहां से होने वाली है और सही बेडा घर करने वाले हैं जो स्मार्ट मनी है वो बिचारे फॉरेक्स ट्रेडर्स का जो हम जैसे चोटे चोटे ट्रेडर्स हैं तो सबसे पहले जो एक प्रोफेशनल मश्वरा है आपको जो बाईयों वाला मश्वरा है जो अगर मैं खुद ट्रेड कर ला हूं तो मैं खुद भी इस चीज़ पर करूँगा वो मश्वरा मैं आपको देने जा रहो हूं कोशिश करें कोशिश करें कि आज के दिन जो है ट्रेडिंग को अवाइट करें क्योंकि बहुत जादा जो है मामारी होने वाली है यह मैं आपको पहले से बता रहा हूं आरी इंडियन कौम जो है वो सुनेंगी नहीं उनने जो है ना कीड़ा कहीं होता है तो मुझे पता है इस चीज का आप लोग नोग मरी बात नहीं मानेंगे तो उसके लिए मैं आपको आज बता रहूं के होने के आप बात दिहान से सुनना है इस चीज पर अमल करना है और यह हो सके तो notes बना लें आप अपने पास notes बना लें ये चीजे लिख लें जो मैं बोल रहा हूं ताके आप लोग बच सके मुंकिना नुकसान से मैं levels लगा रहा हूं उसके बाद जो है आप लोगों को समझाता हूं जब तक आप एक काम करें कि notes अगर बना लेते हैं तो बहुत अच्छा हो जाएगा आपके लिए मैं जब तक levels लगा लेता हूं आप जब तक notes बना लें अच्छा सबसे पहले अगर हम FOMC का डेटा देखें कि क्या हमें लगता है क्या होने वाले तो average early earnings जो है वो मुम्किना तोर पर जो यह दिखा रहे है कि same आने वाला है और non-form employment change जो है वो decrease हो है जिसकी बजाद से जो है it's a bad sign for dollar मगर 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 यह इतना बड़ा gap आप देख सकते है कि पिछली जो forecast थी उससे बहुत जादे खाए गया पाया था और अब बिलकुल उसका half आ रहा है तो जब भी ऐसा scenario होता है और unemployment rate जो है वो same है तो जब भी ऐसा होता है तो यह मेरा experience है बहुत जो है न मा मारी होती है और यह पूरा proper एक trap होता है लोगों को पसाने के लिए अब मुम्किना तोर पे जो इस वक हमें move दिखती नजर आ रही है जो मुम्किना move दिख रही है हमें वो यह है कि फर्स करें market यहीं भूब रही है यू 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 और NFP आते साथ ही एक spike पढ़ना चाहिए 1844 की तरफ और वहां से market जो है वो गिरनी चाहिए कहां तक इस trend line को test करने के लिए और यह trend line break होने का chances भी है एक मिन में पहले आप notes की त्यारी किरें मैं एक बार lines लगा लू फिर तरीके से समझाता हूँ ए एल्ला तेरा शुकर है मेरे मालिक मेरे पाल जगे ही खाता हूँ प्रेंड लेन दिखाने के लिए कुछ इस तरह से मगर यहां पे जो मुझे लग रहा है कि यह जित्ता सीधा दिखा रहे है उत्ता सीधा उन्हें वाला नहीं है होगा कि अब इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है अब मैं आपको दो से तीन जो मुम्किना ट्रैप हो सकते है उसके बारे में समझाने जा रहा हूँ इसको गोर से समझिएगा समझने की कोशिश कीजिएगा लिख लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा आपके लिए अगर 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 नॉन फॉर्म इंप्लाइमेंट चेंज जो है वो अच्छा आता है मगर अगर ये जो है एवरिज ओर्ली अर्निंग जो है ये डेटा जो है ये खराब आजाता है यानि कि डॉलर के अगेस्ट आता है ये डेटा और बाकी दोनों डेट जो है वो डॉलर के हक में आते हैं तो क्या होगा कि ये जिग-जग मूफ पड़ेगी जिग-जग मूफ क्या होती है कि यानि कि पहले मार्किट को नीचे लेके जाएंगे फिर उपर लेके जाएंगे और अगर जो है तीनो डेटास जो हैं वो डॉलर के हक में आते हैं यानि कि डॉलर को अनफॉर्चुनेटली वो स्ट्रॉंग कर देते हैं आपने क्या करने हैं जैसे न्यूज आई देखना है क्यूंकि देखो फॉरन जंप मारने का फायदा नहीं है फॉरन जंप मारोगे तो 95% लोग रहे हैं भू अपना पैसा डुबा देते हैं न्यूज के दोरान जो फॉरन जंप मारते हैं जतने भी प्रोफेशनल ट्रेडर होते हैं वो एक लिए पर माहमारी होने देते हैं यह आप किसी भी किताब उठानी देख लो कवी भी परफेशनल ट्रेडर उठा के देख लो कभी मश्राइदूँगा पहला मश्राइए के लिए रेडिग करें, दूसरा मश्राइए अगर आप Pues जादा आपको कोई यह अन्निक पई उई है, यानि के करनी खेücken यह चरेड तो एक गेंटा होने दें थी उजाने के बाध आदा गेंटा एक गेंटा होने दे पूरा एक बार जाने दे मामला जो होता है होने ने सबसे पहला सिनेरियो हमारे पास है कि डॉलर जो है वो वीक हो जाता है जो इस डेटा में दिखा रहे है डॉलर वीक हो जाता है तो हमारे पास सिनेरियो क्या है कि गोल्ड एक स्पाइक मारेगा लोगों को trap करने के लिए इस वक्त gold है 1834 पे spike मारेगा तकरीबन 1844 तक और यहां से यह फिर वापस आएगा 1822 पे इस trend line को test करेगा फिर वापस आएगा 1830 की तरफ और आएगा cell में यह तो guys होगी हमारा पहला scenario इसके बाद अगर मैं आपको weekly candle दिखाऊं गोल्ड की यह candle जो इस वक्त है बंद होती है अगर यह weekly candle 1810 से नीचे तो आप समझने के गोल्ड का जो है अगला target जो है वो 1720 के आसपास होगा और अगले दो हफते जो है यह बाद नोट कर ले अगले दो हफते जो है वो गोल्ड जो है वो selling trend में ही रहेगा इस चीज़ को कांड़ी अपने पास नोट कर लें कि आपने अगर यह candle जो है weekly की 1810 से नीचे बंद होती है तो अगले दो हफते तक गोल्ड जो है वो selling में रहेगा और आप continuously हर हाई पे sell मार सकते हैं मैं अपने पास भी नोट कर लेता हूँ यह चीज़ क्योंकि मैं इसी तरह से नोट बनाता हूँ अब फिर वो stop loss अंटिंग सॉप्फियर की मदद से सारी चीज़े मैं देख रहा होता हूँ वगेरा वगेरा अच्छा दूसरा जो है सिनेरियो जो के खतरनाक वाला है अगर यह डेटा को मैनुप्लेट करते हैं डेटा मैनुप्लेशन करते हैं और डेटा यह मिक्स ले आते हैं यानि कि एक जो है वो डॉलर के फेवर में है सॉरी डॉलर के अगेस्ट है मगर यह जो अर्ली अर्णिंग है यह डॉलर के फेवर में आ जाती है तो क्या होगा यह मार्किट को मैनुप्लेट करेंगे और यह गोल्ड को कम असकम कम असकम 1857 या एक मिल टुकिएगा मैं एक लेविल देख लूँ ज़रा यहां पे कहीं पे था यहां तक यह जो है इसको ले जाएंगे इस तरीके से आपने क्या करना है मैनुप्लेशन से बचने के लिए इसका तरीके कार क्या होगा कि अगर मार्किट यूँ जाके H1 बंद करती है ठीक है अगर तो यह ट्रैप होगा तो अगला ही H1 जो है वो सेल में बंद हो जाएगा और आपको पता है फिर सेल में क्या करना है ठीक है मगर अगर इसके अगेज मार्किट को यह लेके जाते है और इस तरीके से H1 को नीचे लाते है और उसके बाद एक बड़ा H1 जो है रिवर्स में बाई में ले जाते है तो इसका मतलब क्या है गोल्ड जा रहा है कहां पर 1862 की तरफ और अगर ऐसा होता है और यह जो हमारी weekly candle है यह in short यहां पर कहीं बंद हो जाती है 1862 की तरफ तो मेरे प्यारे बैन माई गोल्ड आपको जाता हुआ दिखेगा बहुत असानी से 2000 की तरफ उमीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को समझ आ रहा है जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि NFP जो होता है वो बड़ा पिछली बार तो मैंने आपको डैरेक जो है वो मून देनी थी कि आप लोगों ने यह करना है ठीक है सब लोगों ने पहले से हम लोगों ने ट्रेट लगा के बैटे वे थे मगर आज का जो डेटा है वो बहुत क्योंकि मैंने जैसे आपको बताए कि ट्रेडर्स को पसानी की पूरी त्यारी है जो मेरी नजर में इस वक है तो मुझे नहीं लग रहा कि बिल्कुल सादा मुव ही ट्रेप होगा तो मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए कि किस तरीके से ये मेनिपलेट करेंगे अब आप लोगों के उपर है सिर्फ आप लोगों ने सबर रखना है होसला करना है मार्किट कहीं नहीं जाती आज नहीं मैंने ये आपको बता दिया कि अगले हफते तक जो भी आज क्लोजिंग होगी अगले हफते तक वो मूव चलेगी तो आप अगले हफते भी कमा सकते हो लाजबी नहीं कि आज ही बूटना मरना है तो काइंडली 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 अपने हक हलाल की कमाई को जाया मत कीजेगा सबसे पहला सिनेरियो दुबारा दोर आ रहा हूँ मार्केट एन फपी पे वाय की स्पाइक मारती है इस एरिये से रिवर्स होती है और 1810 से नीचे वीकली केंडल बंद करती है तो अगले दो हफते तक गोल्ट सेल में आए और 1750 आपको दिख रहा है इन केस बार्केट न्यूज आने पर दददददददददददददददददददददददददद हरती है और अगला ही केंडल H1 का बाय में बंद हो जाता है तो तबाई मचने वाली ये gold जाए और weekly candle 1860 से अबव बंद होता है तो ये gold 2000 डॉलर पर आउंस पे जाने वाला है ये मैं आपको लिख के दे हूँ उमीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को प्लीज शेयर करें बेल का एकन क्लिक करें ताके अगर मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिले दौाओं में यान रखें जम के पैसे कमाएं अल्हाफिस